Aadhar card Se Google Pay kaise chalaye. दोस्तों अगर आपके पास में डेबिट कार्ड नहीं है और सिर्फ आधार कार्ड है और इस आधार कार्ड से आप अपना यूपीआई पिन बनाना चाहते हैं, Google Pay चलाना चाहते हैं, तो बने रहिए आज के इसी वीडियो में और ये वीडियो आपके लिए काफ़ी अच्छा होने वाला है। तो चलिए विस्तार से जानते हैं कि आपको आधार कार्ड की मदद से अपना यूपीआई पिन सेट कैसे करना है और आपका अपना Google Pay का अकाउंट किस प्रकार से बनाना है। Aadhar Card Se Google Pay बनाने के लिए दोस्तों ध्यान दीजिएगा, जो आपके पास में जो आधार कार्ड है वो आपके मोबाइल नंबर के साथ में लिंक होना चाहिए और ये आधार कार्ड पे जो ओटीपी आता है वो आपके मोबाइल में आना चाहिए, उसके बाद ही आप Google Pay बना पाएंगे। तो चलिए दोस्तों जानते हैं कि आपको सबसे पहले प्ले स्टोर से Google Pay के अकाउंट को अपडेट कर लेना है। Google Pay का जो भी एप्लीकेशन रहेगा उसे लेटेस्ट वर्जन में अपडेट कर लें। देखिए दोस्तों अपडेट आया हुआ है, जैसे ही हम अपडेट कर देंगे इसको और ये बहुत ही अच्छी तरह से काम करना शुरू कर देगा। अपडेट हो चुका है, अब हम इसे ओपन कर लेंगे। ओपन होते दोस्तों सबसे पहले आपको इसे अलाउ कर देना है और अलाउ करते ही जो भी आपका कंट्री रहेगा उसे आप सेलेक्ट कर लेना है और आपको यहाँ पे आपका मोबाइल नंबर जो कि आपके बैंक से लिंक होगा उसे आपको यहाँ पर डाल देना है। तो मोबाइल नंबर हम सेलेक्ट कर लेंगे और कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे और जो भी आपकी ईमेल आईडी रहेगी वो ईमेल आईडी का आपको चुनाव कर लेना है। ईमेल आईडी का चुनाव करते दोस्तों जो भी ये एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पर इस मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगी जो कि Google Pay की तरफ से ऑफिशियल होता है। कॉपी एंड पेस्ट कर देंगे। वो कॉपी एंड पेस्ट करते दोस्तों देख सकते हो आप, यह है अब अंदर की ओर हमें Google Pay के होम पेज पर ले जाएगा। Not now के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और हम इस प्रकार से एक होम पेज पर आ जाएंगे। ये देख सकते हैं दोस्तों, इस प्रकार से आपके सामने भी एक ऑप्शन आ जाएगा और यहाँ पर एक ऐड ए बैंक अकाउंट के ऑप्शन का ऐड ए बैंक अकाउंट के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। या तो आप यहाँ पर ऐड ए बैंक अकाउंट के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है, अन्यथा आप इधर प्रोफाइल के ऑप्शन पर जा करके बैंक अकाउंट के ऑप्शन पर जा, जा करके ऐड ए बैंक अकाउंट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। और आपका दोस्तों बैंक अगर मान लीजिए पंजाब नेशनल बैंक में है तो पंजाब नेशनल बैंक का चुनाव कर सकते हैं। अगर आपका एसबीआई में है तो आपका एसबीआई का आपको चुनाव करना है। नहीं है तो हमारा एसबीआई में है तो हम एसबीआई के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। तो दोस्तों आपको यह अलाउ कर देना है और सिम नंबर जो भी आपकी सिम रहेगी उस सिम का चुनाव कर लेना है और कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करना है, अलाउ के ऑप्शन पर क्लिक करना है। और दोस्तों ध्यान दीजिएगा, इस वाले प्रोसेस में आपके मोबाइल में रिचार्ज होना चाहिए। अगर आपके पास में एसएमएस रिचार्ज नहीं है तो आपका एसएमएस वेरीफाई नहीं होगा, बैंक नहीं जुड़ेगा। तो हमारा बैंक जुड़ चुका है दोस्तों, आपके सामने जुड़ा है और इसका हम यूपीआई पिन सेट करेंगे अभी। ये देख सकते हो दोस्तों ये ऐड हो चुका है और ऐड होने के बाद में हम इस do letter कर देंगे। Do letter करने के बाद में ये कह रहा है कि enter pin only UPI pin screen और जिस प्रकार का जो भी चीज़ है आप पढ़ सकते हो। कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और ये आ चुके हैं हमारा बैंक अकाउंट। तो बैंक अकाउंट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और दोस्तों यहाँ पर आ चुका है, देखिए ये रहा सेट यूपीआई पिन। तो सेट यूपीआई पिन के ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही सेट यूपीआई पिन के ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपके सामने देखो डेबिट कार्ड का ऑप्शन भी आ जाएगा और आधार कार्ड का ऑप्शन भी आ जाएगा। नहीं क्या, तो आधार कार्ड का ऑप्शन आते ही तो आपको आधार के ऑप्शन पर क्लिक करना है, कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब ये कहेगा कि आपको आधार के शुरू के छः अंक डालने हैं, तो आप आपके आधार कार्ड के शुरू के छः अंक आप यहाँ से डाल सकते हैं। तो अब हम ये एंटर कर रहे हैं, शुरू के छः अंक डाल दिए हैं और हम आगे बढ़ जाएंगे। और आगे बढ़ते दोस्तों ध्यान दीजिएगा, आपके साथ में एक साथ में दो ओटीपी आ जाएगी। देखिए ये एसबीआई की तरफ से है, ये दो ओटीपी आएंगे दोस्तों। ये बैंक की तरफ से ओटीपी आ चुका है और ये आधार ओटीपी अब आई है, नहीं क्या? तो आपको चक्कर नहीं खाना है, यहाँ पर आपको आधार ओटीपी डालनी होगी। और ये जो आधार ओटीपी है ये है उनचास और तैंतीस और ऑटोमेटिक आके लग चुकी है। हम आगे कर देंगे और बैंक की ओटीपी आपको यहाँ से अब एंटर करनी है, नहीं क्या? तो जो भी बैंक की ओटीपी रहेगी आपको यहाँ पे इस प्रकार से इसको पेस्ट कर देना है। तो दोस्तों हम ओटीपी हमने डाल दी है और ओटीपी डालते ही दोस्तों ये देख सकते हो, ये कह रहा है सेट कर लीजिए, छः अंक की यूपीआई पिन आपको सेट करनी है। तो अभी हम सेट कर लेते हैं अभी, और हमने यूपीआई पिन ये सेट कर लिए हैं, आपके सामने हो रहा है। ये देखिए हमने हमारा यूपीआई पिन सेट कर लिया है। इस प्रकार से आपको भी आप, आपका यूपीआई पिन सेट कर लेना है। तो इस प्रकार से आपको आपका होम पे आपकी जो भी Google Pay होगा और Google Pay आपका काफ़ी सही तरीके से चलने लग जाएगा। दोस्तों अगर आपको Google Pay का अकाउंट बनाने में कोई और प्रकार की कोई भी समस्या आ रही है तो आप हमें कमेंट बॉक्स के जरिए बता सकते हैं, आपकी मदद की जाएगी दोस्तों।